बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का हमारा लेक्चर एक्सरसाइज नंबर 2.5 पे है, calculus with analytical geometry. आज से हम इससे पहले जितनी एग्जांपल थी इस एक्सरसाइज से पहले हम वो कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम एक्सरसाइज के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर में। जी ये जो क्वेश्चन नंबर वन और एक्सरसाइज नंबर 2.5 आपके सामने। इसका पहला क्वेश्चन है जी, nth derivative आपने फाइंड करना है जबकि फंक्शन आपके पास ये फ्रैक्शन की फॉर्म में एक पोलिनोमियल है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में आपके पास एक पोलिनोमियल है और ये फ्रैक्शन की फॉर्म में है। आपने इसको डिफ्रेंशिएट करना है और nth derivative आपने फाइंड करना है। जबकि इस तरह का एक क्वेश्चन इससे पहले के लेक्चर में एग्जांपल्स में हम कर चुके हैं। फ्रैक्शन में अगर आपके पास पोलिनोमियल आ जाए तो फिर आपने उसे किस तरह से डील करना होता है। आ, लेकिन आपको यहाँ पे पता है कि नॉर्मली दो तरीके कार हैं। एक तो ये है कि आप इसके कुछ डेरिवेटिव्स चार पांच फाइंड आउट करें और फिर उसका सीक्वेंस देख लें कि किस सीक्वेंस में आंसर्स आते हैं, उसी से nth बना लें। लेकिन दूसरा तरीका ये है, इस पे लैबनिज़ तो लग नहीं सकता, ठीक है। लैबनिज़ लगाना, इसके आप दो फंक्शन बना तो सकते हैं, एक आपका x बन सकता है, एक आपका one over x square minus a square बन सकता है, लेकिन ये मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो लैबनिज़ के फॉर्म में ना करें। इससे पहले मैं एक एग्जांपल आपको करवा चुकी हूँ, उस एग्जांपल में भी इसी तरह का एक फ्रैक्शन से हमारी डीलिंग थी और फ्रैक्शन में न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में आपके पास पोलिनोमियल ही था। तो उसको हमने किस तरह से डील किया था, उसको हमने पार्शियल फ्रैक्शन के तरीके से डील किया था। यहाँ डिनोमिनेटर में हम बड़े आराम से देख सकते हैं कि हमारे पास फ्रैक्शन, यहाँ फैक्टर्स बनते हैं डिनोमिनेटर में। तो आपने क्या करना है, इसके फैक्टर्स बना के, अगर तो इजीली डिनोमिनेटर के फैक्टर्स बनते हैं तो आप डिनोमिनेटर के फैक्टर्स बना लें और बनाने के बाद इसको पार्शियल फ्रैक्शन के ज़रिए रिजॉल्व करें। उससे आपके पास क्या होगा, उससे आपके पास फ़ायदा ये होगा कि आपके पास फ्रैक्शन में पोलिनोमियल आ जाए तो हम उसे डील कर सकते हैं। हमने इस तरह का एक क्वेश्चन किया था, लेकिन आप इसके पहले पार्शियल फ्रैक्शन बना के फ्रैक्शन में हमारे पास लीनियर पोलिनोमियल होना चाहिए, ये हमारे पास लीनियर नहीं है। If you remember, एक आपने एग्जांपल की थी कि अगर y आपके पास a x plus b की पावर माइनस वन हो, क्योंकि ये फ्रैक्शन में है, अगर कोई पोलिनोमियल आपके पास लीनियर पोलिनोमियल है और वो इस तरह से फ्रैक्शन में है ए एक्स प्लस बी, तो फिर उसका nth derivative कैसे फाइंड आउट किया जा सकता है। उसी तरीके से हम इसका nth derivative find करेंगे। अगर आपके पास दो फैक्टर्स जो डिनोमिनेटर में लीनियर फैक्टर्स बनते हैं उसको आप पार्शियल फ्रैक्शन के ज़रिए सेपरेट कर लें तो।
ये देखें जी, हमने इसकी पार्शियल फ्रैक्शन की, x minus a, x plus a, इसके दो फैक्टर्स बनते हैं, x minus a, x plus a, और इस तरह से लीनियर फैक्टराइजेशन आपने की, ये हम सबको करनी आती है। इसके बाद ये जो अननोन आपने ए और बी यहाँ इंसर्ट किए हैं, इन अननोन्स की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, जैसे पार्शियल फ्रैक्शन को रिजॉल्व करते हैं। <clears throat> ये देखें जी, ये आपने आ, इनकी पार्शियल फ्रैक्शन में जो ए और बी आपने अननोन यूज़ किए थे, उन अननोन की वैल्यूज़ जो हैं इन्हीं फैक्टर्स की हेल्प से पहले आपने इसकी एलसीएम लिया दोनों तरफ, आपने पहले इसका एलसीएम लिया और एलसीएम लेने के बाद इस इक्वेशन से ये इक्वेशन बनाई, डिनोमिनेटर आपका ख़त्म हो गया। वहाँ से फिर इन दोनों फैक्टर्स की हेल्प से ए और बी के आंसर्स वैल्यूज़ निकाली। ए का आंसर है वन बाई टू और बी का आंसर भी आपके पास वन बाई टू निकला। इन आंसर्स को फाइंड आउट किया और फाइंड आउट करने के बाद आपने आ, वापस यहाँ पे बैक सब्सटीट्यूट कर दिया ए की वैल्यू और बी की वैल्यू, तो ये आपके पास बन जाता है one by two over x minus a plus one by two over x minus b, x plus a. ठीक है जी, तो ये आपकी पार्शियल फ्रैक्शन जिसमें आपको न्यूमरेटर में भी नज़र आ रहा था पॉलिनोमियल, अब आपको सिर्फ डिनोमिनेटर में पॉलिनोमियल नज़र आएगा। तो इस तरह से करने के बाद अब चलते हैं इसके nth derivative की तरफ। ये देखें जी, ये आपने इसे सब्सटीट्यूट कर दिया और सब्सटीट्यूट करने के बाद ये फॉर्म आपके पास बनती है। अच्छा जी, ये जी आपने अप्लाई किया nth derivative y पे, y actually में आपकी ये फॉर्म थी और इसकी जो पार्शियल फ्रैक्शन आती है वो आपके पास इन दोनों का सम था। आपने इन दोनों टर्म्स के ऊपर अलग अलग nth derivative को आपने डायरेक्ट अप्लाई कर दिया। नेक्स्ट स्टेप में आपने क्या किया, वन बाई टू को बाहर निकाल दिया और डायरेक्ट आपका nth derivative जो है वो पोलिनोमियल फैक्टर के ऊपर जाके अप्लाई होगा। इसी तरह से ये प्लस वाले पे और इसी तरह से माइनस वाले पे। इसके बाद आपको मैं एक फार्मूला याद कराती चलूँ, वही वाला फार्मूला जो हमने, मैंने आपको कहा है कि अगर आपने शुरू में एक एग्जांपल मैंने आपको करवाई थी पिछले लेक्चर्स में कि अगर आपके पास y इस फॉर्म के, यानी कि इस फॉर्म का पॉलिनोमियल हो आपके पास जो फ्रैक्शन में है और ये लीनियर पॉलिनोमियल है, तो फिर nth derivative का जो आंसर निकलता है वो ये हमने डिराइव किया था इसको प्रॉपर, और मैंने आपसे उस वक्त भी कहा था कि आपने इस आंसर को, इसकी वैल्यू को, nth derivative के आंसर को याद कर लेना, क्योंकि इसको हमने मुख्तलिफ क्वेश्चंस में अप्लाई करना है। अब इसको हम अप्लाई करेंगे यहाँ पे। अब आप यहाँ पे पहले इस पॉलिनोमियल को अपने क्वेश्चन के पॉलिनोमियल के साथ रिजेंबल कराएं। स्टैंडर्ड पॉलिनोमियल होता है जी ए एक्स प्लस बी, तो ए आपका यहाँ पे क्या है, ए आपका वैसे ही वन है और बी की जगह यहाँ पे आपके पास क्या है, बी की जगह यहाँ पे माइनस ए है। तो अगर आप ये वाला फॉर्मूला इंसर्ट करते हैं, nth derivative का यहाँ पे अप्लाई करते हैं, तो फिर nth derivative का आपके पास आंसर क्या आता है, ये देखें, अगर आप इसके ऊपर अप्लाई करते हैं तो आपके पास आएगा माइनस वन की पावर एन, एन फैक्टोरियल, ए की पावर एन, ठीक है। अब यहाँ पे ए का मतलब जो है एक्स का कॉफिशेंट है, एक्स का कॉफिशेंट वैसे ही वन है तो वन की पावर एन आपके पास आएगी, और डिनोमिनेटर में जो भी पोलिनोमियल है उसकी पावर एन प्लस वन, यानी कि एक्स माइनस ए की पावर एन प्लस वन, इस तरह से वन की पावर एन वैसे ही वैनिश हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास इसके ऊपर एनथ डेरिवेटिव का फॉर्मूला ये बनता है। इसी तरह से एक्स प्लस ए के ऊपर one over x plus a के ऊपर आपने लगाना है, फ़र्क सिर्फ इतना आएगा कि डिनोमिनेटर में सेम यही चीज़ होगी, लेकिन डिनोमिनेटर में एक्स माइनस के बजाय एक्स प्लस ए हो जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं, इसको खोलते हैं। ये देखें जी, आपने इसके ऊपर एनथ डेरिवेटिव अप्लाई किया इस फॉर्मूले के थ्रू, तो आपके पास ये आंसर आता है, और इसके ऊपर अप्लाई करने से आपके पास ये आंसर आता है। इन दोनों में से आपने वन बाई टू कॉमन निकाला हुआ है, इसके अलावा माइनस वन की पावर एन इसमें भी कॉमन है, इसमें भी कॉमन है, एन फैक्टोरियल इधर भी कॉमन है, इधर भी कॉमन है। तो अगर आप मज़ीद ये चीज़ें कॉमन निकाल लें तो आपके पास क्या बनता है, ये देखें जी, अगर आपने मज़ीद माइनस वन की पावर एन, एन फैक्टोरियल को भी कॉमन निकाल लिया वन ओवर टू के साथ साथ, तो आपके पास सिर्फ अंदर एक्स माइनस ए की whole power n plus one और एक्स प्लस ए की whole power n plus one ये बच जाता है, और ये हो गया आपका फाइनली एनथ डेरिवेटिव। देखिए स्टार्ट में कितना मुश्किल लग रहा था, लेकिन आपने उसे पार्शियल फ्रैक्शन की टेक्निक से, लाइबनिज़ नहीं लगाया हमने यहाँ पे, हमने पार्शियल फ्रैक्शन की टेक्निक से उसको, उस फ्रैक्शनल पोलिनोमियल को इस तरह से एनथ डेरिवेटिव इसका फाइंड आउट कर दिया। जी क्वेश्चन नंबर टू है आपके सामने। अगेन ये वैसे ही क्वेश्चन है जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन था। आपके पास फ्रैक्शनल पोलिनोमियल है और आपने इसको भी पार्शियल फ्रैक्शन के तरीके से ही रिजॉल्व करना है और इसका आपने एनथ डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है। ये देखिए जी पार्शियल फ्रैक्शन इसकी कैसे हमने बनाई है आपके सामने, चूँकि ऑलरेडी यहाँ पे दो फैक्टर्स डिनोमिनेटर में बने हुए थे लीनियर, तो इस तरह से हमने इनको सेपरेट कर लिया। जी नेक्स्ट आपके पास आपने इस फ्रैक्शन को ख़त्म किया, जो पार्शियल फ्रैक्शन का तरीका है उस तरीके से आपने फ्रैक्शन को ख़त्म किया। आ, ये बता दूं कि आपने यहाँ पे x माइनस वन और x माइनस टू का एलसीएम लिया, वो एलसीएम इसके साथ कैंसिल हो गया और a के साथ x माइनस टू और b के साथ x प्लस वन चला गया। इसके बाद आपने इन्हीं फैक्टर्स की हेल्प से आ, इस इक्वेशन की जो इक्वेशन नंबर टू है इसको सॉल्व किया। एक दफ़ा इस फैक्टर को इक्वल्स टू ज़ीरो रख के x की वैल्यू वन पुट की इस इक्वेशन नंबर टू में, और एक दफ़ा x की वैल्यू टू पुट की। वन बाय वन आपके पास एक दफ़ा b का आंसर आ जाएगा और एक दफ़ा a की वैल्यू आ जाएगी। ये देखें b की वैल्यू आपके पास सिक्सटीन और a की वैल्यू आपके पास माइनस वन आई है। इन दोनों वैल्यू को उठाएं और इन दोनों वैल्यूज़ को उठा के इस इक्वेशन नंबर वन में बैक सब्सटीट्यूट कर दें। जब आप इक्वेशन नंबर वन में बैक सब्सटीट्यूट करेंगे तो इक्वेशन नंबर वन की जो शेप बनेगी आपके पास वो है जी ये आपके पास इक्वेशन नंबर वन की शेप बनेगी। ए की जगह माइनस वन और बी की जगह आपके पास सिक्सटीन आ गया। इसके बाद आपने क्या करना है, ए और बी को पुट करने के बाद ये देखें जी, आपने nth derivative अप्लाई कर दिया लेफ़्ट साइड पे भी और जो पार्शियल फ्रैक्शन की फॉर्म है उस पर भी। अब यहाँ से माइनस वन और यहाँ से सिक्सटीन चूँकि कांस्टेंट है वो बाहर निकल आएंगे और डायरेक्ट आपका इन फैक्टर्स के ऊपर जाके nth derivative अप्लाई होगा। उसके बाद चूँकि अगेन ये आपके पास वैसे ही जैसे पिछले फ्रैक्शन क्वेश्चन में फ्रैक्शन में आपके पास पॉलीनोमियल हो तो उसकी शेप बन जाती है, इसको भी आपने रिजेंबल कराना है one over a x plus b linear factor के साथ। ये अगर आपके पास लीनियर पोलिनोमियल हो डिनोमिनेटर में तो उसका जो nth derivative बनता है वो यहाँ पे आप बेशक लिख लें या आपको याद होगा, तो उसके मुताबिक आप इसको कन्वर्ट करेंगे। देखें अगर आपके पास ये पोलिनोमियल हो फ्रैक्शन में स्टैंडर्ड फॉर्म में तो आपका nth derivative ये आता है। अब यहाँ पे ए अगेन आपका वन है और बी जो है वो आपका माइनस वन है, तो उसके मुताबिक ये आपका कन्वर्ट हो जाएगा। ये निकलेगा आपके पास क्या, ये देखें जी, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लें। ये देखें आपके पास अगर ये है one over x minus one तो उसके ऊपर nth derivative अप्लाई करने के बाद माइनस वन की पावर एन, एन फैक्टोरियल और वन की power n, one stands for a और एक्स माइनस वन की whole power n plus one. इसी तरह से एक्स माइनस टू के साथ हिसाब है कि माइनस वन की power n, n factorial one की पावर एन, क्योंकि one stands for a, x minus two की whole power n minus n plus one. अब इसमें से यहाँ पे आपके पास सिक्सटीन है, यहाँ पे आपके पास माइनस वन है। अब आपने जो कॉमन निकालना है वो आप कॉमन निकाल लें और फाइनली ये आपके पास nth derivative का आंसर है। ये question number one and question number two are same, हमने दोनों को पार्शियल फ्रैक्शन से सॉल्व किया जी। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री है। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपके पास है जी क्वेश्चन में function e raised to power a x multiplied by sine b x plus c और आपने nth derivative यहाँ पे फाइंड आउट करना है। देखें nth derivative find out करने के लिए अब यहाँ पे ये साफ नज़र आ रहा है कि जैसे मैंने e raised to power a x की अलग आपको nth derivative find करना सिखाया हुआ है और साइन का अलग मैंने सिखाया हुआ है। अब ये दो डिफरेंट फंक्शंस अगर एक ही क्वेश्चन में प्रोडक्ट की फॉर्म में आ जाएं तो फिर हम सब जानते हैं कि लाइबनिज़ लगाना पड़ता है, तो हम इसे लाइबनिज़ से कर लेते हैं। इस क्वेश्चन को मैं आपको दो तरीक़ों से कराऊंगी। पहले चूँकि ऑब्वियस नज़र आ रहा है, मैंने जो आपको रूल्स रेगुलेशंस बताए हुए हैं उसके मुताबिक अगर फर्स्ट लुक में ही देखा जाए तो इस क्वेश्चन में नज़र आता है कि आपने लाइबनिज़ से ही करना है, क्योंकि लाइबनिज़ में जो भी आपका फंक्शन होता है वो प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस के प्रोडक्ट की फॉर्म में लिखा होता है और ये बिल्कुल उस चीज़ को फॉलो कर रहा है। तो आप यहाँ पे पहले लाइबनिज़ से कर लें और फिर मैं आपको दूसरे तरीके से कराऊंगी। दूसरा तरीका भी देख लेते हैं कि लाइबनिज़ के अलावा इसको किस तरीके से किया जा सकता है।
जी तो पहला तरीका ये लाइबनिज़ का है, देख लेते हैं इसके ऊपर लाइबनिज़ लॉ रूल लगा के। देखें जी, आपने nth derivative सबसे पहले दोनों तरफ अप्लाई किया, अप्लाई करने के बाद राइट हैंड साइड पे लाइबनिज़ लगाना है। ये देखें जी, एन सी ज़ीरो, अच्छा इसमें आपने पहले ये सेलेक्ट कर लेना है किसको आपने nth derivative में, किसको आपने यू में और किसको वी में रखना है, क्योंकि यू में जिसको रखेंगे उसका सबसे पहले आपको nth derivative find out करना पड़ेगा। ये देखें, मैंने यहाँ पे किसको यू में रखा है, मैंने e raise to power a x को ही यू में रख लिया है क्योंकि इसका nth derivative find करना कोई मुश्किल काम नहीं है। और साइन को मैंने वी में रखा है, ये एज it is. फिर एन सी वन है, इसका एन माइनस वन derivative, इसका फर्स्ट, इसका एन माइनस सेकेंड derivative और फिर इसका सेकेंड derivative and so on, ये सिलसिला nth derivative तक चलेगा। अब हम चूँकि दो अलग अलग क्वेश्चंस कर चुके हैं जिसमें हम ई का भी nth derivative find कर चुके हैं और करना सीख चुके हैं और साइन का भी nth derivative find करना सीख चुके हैं। अब हम वही रूल्स यहाँ पे अप्लाई करेंगे। ये देखें, सिंप्लीफिकेशन स्टेप्स हैं। एन सी ज़ीरो का आंसर वन निकलता है, e raise to power a x का जो nth derivative बनता है वो बनता है चूँकि इसकी पावर में ए एक्स है, एक्स का जब आप डेरिवेटिव लेंगे तो वो ए बनेगा, a raise to power n e की पावर ए एक्स, ये nth derivative इसका बनता है, e raise to power a x a की पावर एन। जी तो साइन बी एक्स आपका एज it is, इसके बाद एन सी वन का आंसर एन होता है और ई ए एक्स का एन माइनस वन derivative, तो ए की पावर एन माइनस वन और ई ए एक्स। इसके लिए आप अपनी बुक की एग्जांपल देख सकते हैं, आपके बुक में एग्जांपल्स हैं जिसमें हम e raise to power a x का nth derivative जो है वो फाइंड करना सीख चुके हैं। तो मैं उसी रूल के मुताबिक जो है यहाँ पे इसका n minus one nth and so on derivative find कर रही हूँ। फिर उसके बाद n minus two n minus second derivative, ए की पावर में वही जितना डेरिवेटिव है वही ए की पावर आ जाएगी और ए की power a x as it is और साइन का डबल डेरिवेटिव। ये देखें sine as it is, sine का फर्स्ट derivative कॉस में बदल जाता है और साइन के एंगल का डेरिवेटिव जो है वो बी आता है। उसके बाद साइन का डबल डेरिवेटिव फिर साइन में कन्वर्ट हो जाता है, माइनस आता है, बी स्क्वायर आ जाता है। इसी तरह से nth derivative, अगर आपको याद हो मैंने आपको sine a x plus b का nth derivative लेना सिखाया था, ये भी आपकी एक एग्जांपल है इस एक्सरसाइज से पहले, तो उसके रूल के मुताबिक ये मैंने nth derivative का आंसर लिख दिया। ठीक है, मैंने वहाँ से इसकी वैल्यू इंसर्ट की यहाँ पर, जो रूल मैंने जिस तरह से जो भी आपको आंसर निकलवाया था, मैंने आपसे कहा था कि यहाँ पे एग्जांपल्स में जितने भी क्वेश्चंस हैं तकरीबन उन सब के nth derivative को आपने तकरीबन याद कर लेना है क्योंकि उनके रिजल्ट्स आपकी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस में यूज़ होंगे।
तो ये आपने वहाँ से nth derivative का, साइन के nth derivative का जो आंसर है वो यहाँ पुट कर दिया। इसके लिए आप मेरा पहला लेक्चर देख सकते हैं, पहला या दूसरा लेक्चर, उसमें गालिबन मैंने ये क्वेश्चन करवाया होगा आपको। जी, अब सिंप्लीफिकेशन स्टेप्स आते हैं, आप इसे जितना चाहें सिंप्लीफाई कर लें। आ, ये देखें जी, पहला आपके पास टर्म साइन में ही रही, चूँकि साइन का डेरिवेटिव है साइन में ही रहा। दूसरा चूँकि कॉस है, कॉस को साइन में बदल दिया, इसके एंगल में पाई बाई टू ऐड करके आ, ये आपको answer cos b x plus c ही देगा। थर्ड में साइन है, ये इसको लिखा जा सकता है इस फॉर्म में। साइन का जितना भी मामला यहाँ पे है, ये आपकी जिस लेक्चर नंबर टू में इसका जो सेकंड लेक्चर है उसमें जो मैंने आपको साइन का nth derivative लेना सिखाया है, ये तमाम आप अगर आप वो लेक्चर देख लेंगे या आप वो क्वेश्चन कर लेंगे तो आपको ये सारा समझ आ जाएगा कि किस तरह से साइन की यहाँ पे कन्वर्जन हो रही है। ये आपने कन्वर्जन की एंड सो ऑन, जितना आप इसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं, कैंसलेशन कर सकते हैं, अगर कोई टर्म कैंसिल होती है एक दूसरे के साथ, फ़िलहाल तो यहाँ पे कोई टर्म एक दूसरे के साथ कैंसिल होती नज़र नहीं आ रही है। ये आपने लेबनिज़ लगाया और लेबनिज़ लगा के आपने इसका आंसर दिया, ये आपका आंसर आ जाता है। मैंने इसको मज़ीद सिंप्लीफाई नहीं किया क्योंकि इसको पॉसिबल नहीं है मज़ीद सिंप्लीफाई करना, और अगर सिंप्लीफिकेशन स्टेप्स होंगे भी तो बहुत ज़्यादा वो फिर आपके कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगे। लेकिन अगर आप अपनी बुक में आंसर देखें तो बुक में आपको एस एम YOUSAF की बुक से जो कि ये क्वेश्चन है calculus विद एनालिटिकल ज्योमेट्री, वहाँ आपको ये आंसर नज़र नहीं आएगा, आंसर आपको किसी और फॉर्म में नज़र आएगा। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि अगर इस क्वेश्चन को आप इस तरीके से लेबनिज़ रूल से कर लेते हैं और ये आंसर निकालते हैं तो इसके आपको मार्क्स मिलने चाहिए, क्योंकि इसमें स्टेट या प्रूव नहीं है कि आपको कोई स्पेसिफिक फॉर्म का आंसर निकाल के दिखाना है। तो अगर आप इस तरीके से भी कर लेते हैं लेबनिज़ रूल लगा के तो आपका आंसर बिल्कुल ठीक है। जी, तो अब हम चलते हैं इस क्वेश्चन को दूसरे तरीके से सॉल्व करने पे जिससे आपका आंसर मैच कर जाता है, और एक दूसरा तरीका भी है इसको सॉल्व करने का, वो आप देख लें। यहाँ पे देखिए, आपने इसका फर्स्ट डेरिवेटिव किया और इसके ऊपर प्रोडक्ट रूल लगाया। एक दफ़ा ई की differentiation sine as it is, एक दफ़ा साइन की differentiation e as it is. इन दोनों टर्म्स में से आपने देखा कि ई की पावर ए एक्स कॉमन निकल आता है और यहाँ साइन के साथ ए बचता है और यहाँ कॉस के साथ बी बचता है। अगले स्टेप में आपने क्या किया, आपने इस ए को लेट कर लिया आर कॉस थीटा के बराबर, यहाँ थीटा कोई भी एक डमी है, और बी को आपने आर साइन थीटा के बराबर लेट कर लिया। चूँकि बी कॉस के साथ रखा हुआ था इसलिए जानबूझ के आपने बी की जो वैल्यू में जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आपने यहाँ पे सेलेक्ट किए वो आपने साइन, ताकि कॉस के साथ साइन आए और साइन के साथ जो कांस्टेंट है उसको आपने कॉस के बराबर लेट किया, और ये आर जो है ये दोनों में कॉमन है। आर की वैल्यू अगर आप यहाँ से निकालना चाहें तो आपके पास इन दोनों का स्क्वायर करके सम कर लें, आर आ जाएगा, और अंडर रूट से अंडर रूट ले लें और आपके पास आर की वैल्यू आ जाएगी। यानी कि इन दोनों इक्वेशंस जो आपने लेट की हैं इन्हीं दोनों इक्वेशन से आपके पास आर की वैल्यू आ जाती है। कैसे? इन दोनों को स्क्वायर करके सम कर लें।
ये देखें, A square plus B square is equals to R square, यहाँ cos square theta plus sine square theta वैसे ही वन हो जाता है, और आर स्क्वायर ख़त्म करना है तो आर दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लें, ये आर की वैल्यू यहाँ से निकल आती है और इन दोनों इक्वेशंस को अगर डिवाइड कर दें तो थीटा निकल आता है। साइन वाली इक्वेशन को ऊपर रखें, टेन वाली इक्वेशन को नीचे रखें, टेन थीटा आपके पास यहाँ पे निकलता है बी ओवर ए और थीटा की वैल्यू निकलती है tan inverse B over A. ठीक है जी, यहाँ से आपने थीटा की वैल्यू भी फाइंड आउट करके रख ली क्योंकि थीटा एक डमी है जिसको हम यहाँ इंसर्ट कर रहे हैं और बाद में हमने इसको बैक सब्सटीट्यूट भी करना है। इसी तरह से आर को भी बैक सब्सटीट्यूट करना है। अब यहाँ जाएं, ए की जगह आर कॉस थीटा, बी की जगह आर साइन थीटा, आर को कॉमन निकालिए, दोनों टर्म्स में आर कॉमन था, ई की पावर ए एक्स पहले कॉमन था। अब ये फॉर्मूला आपके पास बनता है sine theta plus B X plus C, यानी कि अगर इस एंगल को आप ए मान लें और इस एंगल को आप बी मान लें तो ए प्लस बी का फॉर्मूला बनता है, साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला। तो ये एंगल है आपका बी एक्स प्लस सी, दूसरा एंगल है आपका थीटा, तो sine B X plus C, B X plus C plus theta का फॉर्मूला बनता है। ठीक है, यानी कि साइन अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला ये आपके पास बन गया। ये आपने सिंप्लीफाई कर लिया। अब इस सिंप्लीफाई इस सिंप्लीफाइड फॉर्म का आप सेकंड डेरिवेटिव लें। फर्स्ट डेरिवेटिव किया, वहाँ से कुछ आपने आपने कुछ डमी सब्सटीट्यूशंस की, उसके बाद इसे सिंप्लीफाई कर लिया। सिंप्लीफाई करने के बाद एक और डेरिवेटिव लिया। एक और डेरिवेटिव लेने के बाद आपने आपने सेकंड डेरिवेटिव लिया कैसे? सेकंड डेरिवेटिव आपने इस तरह लिया, ये मैं आपको यहाँ पे करके अगर दिखा दूँ, ये देखें, इसका आपने सेकंड डेरिवेटिव लिया ना, इसका एक दफ़ा ई के ई का डेरिवेटिव, ठीक है, और साइन एज इट इज़ आपका होगा sine B X plus C plus theta, ठीक है, और प्लस एक दफ़ा ई एज इट इज़ और साइन का derivative cos B X plus C plus theta, ठीक है, और एंगल का डेरिवेटिव लेने के बी आ गया। अब देखिए ये दो टर्म्स जो आपके पास आती हैं इसमें आपको फिर ये नज़र आता है कि आप इसमें से कुछ कॉमन निकाल सकते हैं। देखें आपने दोनों टर्म्स में से क्या कॉमन निकाल सकते हैं, आप निकाल सकते हैं आर ई की पावर ए एक्स और साइन के साथ ए रह जाता है, अगेन कॉस के साथ बी रह जाता है, ए साइन थीटा नहीं मैं लिख रही, एंगल बहुत लंबा है, और बी कॉस, और अगेन ए की वापस बैक सब्सटीट्यूशन करें, ए को जो आपने शुरू में लेट किया हुआ है sine cos theta R cos theta, B को आर साइन थीटा, एक और आर आ जाता है वो यहाँ पे आर स्क्वायर हो जाएगा, और अगेन आपके पास साइन इस एंगल में एक और थीटा एड अप हो जाता है, जिसकी वजह से ये डबल थीटा यानी कि टू टाइम्स थीटा हो जाता है। ये देखें तो इसलिए सेकंड डेरिवेटिव को यहाँ पे जो मैंने लिखा हुआ है ना, ये मैंने सिंप्लीफाइड फॉर्म करके लिखा हुआ है, ठीक है। आप इसका डिटेल फॉर्म में आप इसका एक डेरिवेटिव और ले लें, प्रोडक्ट रूल लगा के, एक दफ़ा का ई के ई की ऊपर differentiation sine as it is और एक दफ़ा साइन की differentiation E as it is. जो प्रोडक्ट रूल लगता है वही प्रोडक्ट रूल आपने यहाँ लगाना है। फिर उसको दोबारा सिंप्लीफाई करना है, जहाँ ए आएगा उसकी जगह आर कॉस थीटा और जहाँ बी आएगा वहाँ आर साइन थीटा पुट करके दोबारा से सिंप्लीफाइड करके यही तरीक़ेकार इख्तियार करके सिंप्लीफाइड किया जाता है। ये देखें, ये मैं समझ रही थी कि शायद मैंने ये स्टेप्स नहीं किए हुए, लेकिन मैंने ये स्टेप्स किए हुए हैं। हाँ, ये ऊपर नीचे हो गए स्टेप्स थोड़े से। ये देखें डबल डेरिवेटिव में मैंने क्या किया है, अगर मैं इसको यहाँ से डिलीट कर दूँ तो इसको मैं थोड़ा सा नीचे ले आती हूँ। ये देखें, अब आप यहाँ से देख सकते हैं बहुत आराम से कि ये आपके पास फर्स्ट डेरिवेटिव है, आपने इसके ऊपर प्रोडक्ट रूल लगाया, फिर आपने आर ई के पावर ए एक्स कॉमन निकाल लिया, ये चीज़ बन जाती है। ए की जगह आर कॉस थीटा, बी की जगह आर साइन थीटा, ठीक है, और इसको मज़ीद यहाँ पे सिंप्लीफाई कर लें, आर दोबारा कॉमन निकलेगा, आर स्क्वायर ई की पावर ए एक्स, और ये अंदर बच जाता है cos theta sine B x plus C plus theta और sine theta cos B x plus C plus theta. इसको सिंप्लीफाई करें तो आपके पास बनता है B x plus C plus theta plus theta, यानी कि टू टाइम्स थीटा। देखिए सेकंड डेरिवेटिव में आर का स्क्वायर हो जाता है, ई की power a x as it is रहता है, लेकिन बी साइन के एंगल में टू टाइम्स थीटा हो जाता है। थर्ड डेरिवेटिव में थ्री टाइम्स थीटा हो जाएगा और आर की क्यूब हो जाएगी। यही पैटर्न आप इसको रिपीट करते चले जाएं, एनथ डेरिवेटिव पे आप पहुंच जाएंगे, आर की power n, E A x as it is, sine के एंगल में N times theta add up हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये आपको आंसर पीछे मिलेगा। तो इसका तरीके का थोड़ा सा डिफरेंट है, यहाँ हमें लेबनिज़ नहीं लगाना पड़ा। अब इसमें आपने आंसर में करना क्या है, आपने आंसर में सिर्फ इतना करना है कि आर की बैक सब्सटीट्यूशन कर देनी, क्योंकि आर डमी था, थीटा डमी था, थीटा की जो वैल्यू निकाली थी शुरू में रखी हुई थी वो यहाँ पे इंसर्ट कर देनी है और आर की भी। तो ये आपका फाइनल आंसर इस फॉर्म में आपको मिलेगा।